गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, कैसे हो सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। हम कर रहे थे अपना first chapter. Welcome back to the Zoom Education. और हमारा फर्स्ट चैप्टर था the best christmas present in the world. अच्छा, मैंने आप लोगों से अभी मैंने बताया था यहाँ पर कि एक वॉर की यहाँ पर बात चल रही है जो 1914 में स्टार्ट हुआ था जर्मन और ब्रिट-, ब्रिटिश के बीच में। तो आप मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में ये लिखकर बताएँ कि जर्मन को यहाँ पर जर्मन सोल्जर्स को क्या कहा जाता है और ब्रिटिश सोल्जर्स को क्या बोला जाता है। ये देखो, हम यहाँ तक ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके थे। Hello Prerna, hello Amrita. Amrita seventh class में भी थे आप। Hello Riya Chawla, hello Gayatri, hello Priya. तो एक बार जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ कि, अ, जर्मन सोल्जर्स को और ब्रिटिश सोल्जर्स को क्या बोला जाता था। Do fast. अब यहाँ से हम, अ, यहाँ तक पढ़ चुके थे ना, 2-1 से वो गोल कर चुके थे, वो मैच जीत गए। कौन मैच जीते? फ्रिट्ज। ब्रिटिश का टॉमी। वेरी गुड, प्रेरणा ने सबसे पहले आंसर किया, बिल्कुल बहुत ही सही। और प्रेरणा ने ही दूसरा दिया है जर्मन को फ्रिट्ज, बिल्कुल सही, एकदम सही आंसर किया है। तो चलो अभी, अ, शुरू करते हैं अपना chapter. The time came and all too soon when the game was finished. अब देखो, अ, ये भी हम कर चुके थे क्योंकि गेम ओवर हो गया है। स्नैप्स रम्स उसके बाद उन्होंने ली, उसके बाद क्या था, had long since run out and we knew it was all over. अब हम जानते थे कि ये सब खत्म हो चुका है। I wished Hans well and told him I hoped he would see his family again soon. मैंने हैंस वेल को कहा, उनको विश किया कि वो जल्दी से अपने छोटे बच्चे से मिलेंगे, अपने घर, अपनी फैमिली से मिलेंगे, अपने घर जाएँगे। That the fighting would end and we could all go home. और जल्दी से ये फाइटिंग एंड होगी और हम सब अब अपने घर जा पाएँगे।
ये सब कौन बता रहा है? लेटर जो राइटर हमारे पढ़ रहे हैं, जो मिस्टर जिम मैकफर्सन ने अपनी वाइफ को क्रिसमस इवनिंग पे, क्रिसमस ईव पे जो लेटर लिखा है उसमें टॉमी वेरी गुड, ऑलमोस्ट सभी का जो रिप्लाई है बहुत अच्छे, बिल्कुल सही है। पवनी शर्मा, आरपनिस, काजल, टॉमी ठीक है, बिल्कुल ठीक है। जर्मन को फ्रिट्स और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर नहीं नहीं नहीं, ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर नहीं हो रहा बेटा। <laughs> ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तो काफ़ी लोग उनके बीच में था। ये सिर्फ अभी जो युद्ध हो रहा है वो जर्मन और ब्रिटिश के बीच में हो रहा। I think that is, अब हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं आगे की, क्योंकि अब तक क्या हो रहा था उनके बीच में एक इवनिंग मैच हुआ था फुटबॉल का, अब उसमें फ्रिट्ज जीत गए हैं टू वन के गोल से। अब आगे देखते हैं, अब वो एक दूसरे को बाय बोल रहे हैं, वाइन वगैरह और मर्जीपन केक वगैरह खाने के बाद अब वो एक दूसरे से अलग अलग हो रहे हैं। I think that is what every soldier wants on both sides, Hans Wolf said. Take care, Jim McPherson. अब हैंस वुल्फ ने भी कहा कि हाँ, हर सोल्जर यही चाहता है कि युद्ध का अंत जल्दी से हो जाए और अपने घर जाए, तो दोनों ही साइड्स ये चाहती हैं। उन्होंने मुझे कहा मैं अपनी देखभाल करूँ, take care Jim McPherson, I shall never forget this moment. मैं कभी इस क्षण को नहीं भूल पाऊंगा। कौन सा क्षण? जो उन्होंने आज की Christmas evening, Christmas morning celebrate की है, मैच वगैरह किया है, युद्ध को थोड़े टाइम के लिए रोक कर उन्होंने ये थोड़ा सा इंजॉय किया है। He saluted and walked away from me slowly, unwillingly I felt. अब वो उसने मुझे सैल्यूट किया और मुझसे थोड़ा सा धीरे धीरे वो दूर जाने लगे। अनविलिंगली का मतलब हो गया इच्छा ना होते हुए, ना चाहते हुए वो चले गए। I felt, जैसा कि मुझे महसूस हो रहा था, मिस्टर मैकफर्सन कह रहे हैं ये कि हैंस वोल्फ, जो हैंस वोल्फ थे वो थोड़ा थोड़ा मुझसे दूर जाते गए क्योंकि उन्होंने मुझे सैल्यूट किया, ग्रीट किया। He turned to wave just once and then became one of the hundred of grey coated man drifted back towards their trenches. और उसके बाद जितने भी सैनिक वहाँ पे थे, सैकड़ों सैनिक जो ग्रे कोटेड में थे, वो सारे के सारे अब अपनी ट्रेंचेज में चले गए। और ट्रेंचेज मैंने बताया था जहाँ पर सोल्जर अपने आप को हाइड करके रखते हैं एनिमी से। That night back in our डगआउट्स। डगआउट्स वही हो गए ट्रेंचेस जैसे जो ग्राउंड्स में खोद कर बनाए जाते हैं, जिसमें हम अपने आप को हाइड करके रखते हैं, छुपा कर रखते हैं। अब सभी उस रात अब अपने डगआउट्स में वापस चले गए। डगआउट्स क्या हैं? एक शेल्टर्ड है जहाँ पर सोल्जर रहते हैं। By digging a hole in the ground and covering it, ground में एक होल करके वो डग करके उसमें रहते हैं। We heard them singing a carol. Carol होता है जो क्रिसमस पे जो सॉन्ग गाए जाते हैं। And singing it quietly beautifully, और हमने देखा कि वो बहुत अच्छे से इनको गा रहे हैं, हमें उनकी आवाज़ें सुनाई दे रही थी जो डगआउट्स में ट्रेंचेस में सोल्जर चले गए थे। It was still naked silent night. हम जानते हैं ये बहुत ही शांत रात थी। Our boys gave them a rousing chorus और वाइल शेफर्ड्स वॉच्ड। अब हमारी तरफ से भी, यानी वो कैरोल गा रहे थे तो हमारे जो सोल्जर्स थे उन्होंने भी उनका साथ दिया और वो भी गाना शुरू करने लगे। उन्होंने भी वाइल शेफर्ड्स वॉचेड के ये सारे गाने गाए। We exchange carol for a while and then we all fell silent. और हमने एक दूसरे के साथ कैरोल यानी गाने एक्सचेंज किए, जैसे अंताक्षरी होती है ना, इधर से भी गाना गा रहे हैं उधर से भी गानों की आवाज़ें आ रही हों, तो इस तरीके से वो लोग आपस में गानों को एंजॉय, सॉन्ग्स को एंजॉय कर रहे थे, कैरोल्स को। और उसके बाद सब शांत हो गए। We had had our time of peace and goodwill. और हमने बहुत ही अच्छा शांति का और अच्छी सद्भावना का एक हमने वहाँ पर टाइम बिताया। हाँ बिल्कुल, चैप्टर ख़त्म होने के बाद आपको क्वेश्चन आंसर कराए जाएंगे। हेलो खुशबू, हेलो खुश कुमार, खुश कुमार। ओके बेटा, छवि लोगों मैं मैम को बोल दूंगी, ठीक है। I will treasure as long as I live. Treasure का मतलब होता है खजाना, यानी मेरे लिए ये किसी खजाने से कम नहीं था। मैं जब तक जीऊँगा, as long as I live, जब तक जीऊँगा मेरे लिए ये खजाने के तौर पर संभाल कर मैं इसको रखूँगा, एक खजाने के रूप में ये रहेगा। कौन सा? क्योंकि देखो युद्ध के बीच में एक ऐसी मॉर्निंग, एक ऐसी इवनिंग आना जिसमें शांति हो, सब लोग इतने वाइन के साथ, केक के साथ इंजॉय कर रहे हों, तो ये उनके लिए किसी खजाने से कम नहीं था। Dearest Connie, by Christmas time next year this war will be nothing but a distant and terrible memory. अब वो अपनी वाइफ को कह रहा है, डियरेस्ट कोनी, जब तक के नेक्स्ट क्रिसमस आएगा तब तक जो ये युद्ध का मैदान है ये हमारी मेमोरी एक बुरी याद के तौर पे रहेगी, हो सकता हम इसको भुला चुके होंगे, डिस्टेंट मेमोरी हो जाएगी। I know from all that happened today how much both armies long for peace. Long for का मतलब हो गया विश, इच्छा।
तो मैं जानता हूँ कि आज जो हुआ, हर आर्मी यही चाहती है, हर एक आर्मी इसकी इच्छा है, दोनों तरफ की आर्मी जो हैं फ्रिट्ज और टॉमी, वो शांति ही चाहते हैं। We shall be together again soon, I am sure of it. हम जल्दी ही मिलेंगे, जल्दी ही हम एक साथ होंगे। अब यहाँ उनका लेटर ख़त्म हो गया है। Your loving Jim, Jim McPherson. अब देखो, अब तक यहाँ तक हमने पढ़ा तो वो कौन पढ़ रहे थे, जो राइटर हैं चैप्टर के, वो लेटर पढ़ रहे थे। वो लेटर उनको कहाँ मिला था? ड्रॉर में जो टिन बॉक्स मिला था, सीक्रेट बॉक्स, उसमें। अब हम एक्चुअल उसमें आ जाते हैं, लेटर के बाद क्या होता है। I folded the letter again and slipped it carefully back into its envelope. अब राइटर बोल रहे हैं कि मैंने लेटर पढ़ने के बाद इसको दोबारा से फोल्ड किया और इसको वापस एनवेलप में जो वो वो था जिस कवर में इसको रखते हैं उसमें वापस रख दिया। I kept awake all night. मैं पूरी रात जागता रहा। By morning I knew what I had to do. अब जैसे ही मैं सुबह जागा तो मुझे रात में सोते हुए ही मैंने ये सोच लिया था, डिसाइड कर लिया था कि मुझे क्या करना था। I drove to Bradport, क्योंकि ब्रेडपोर्ट क्यों गया वहाँ, उस पर लेटर पे जो एड्रेस था वो लिखा हुआ था। तो अब वो जल्दी से वहाँ पे ड्राइव करके ब्रेडपोर्ट पहुँचे, just a few miles away, जो कि राइटर से थोड़ी ही दूरी पर था। I asked a boy walking his dog where Copper Beeches was. वहाँ पर एक बॉय जो कि डॉग अपने डॉग के साथ वॉक कर रहे थे, मैंने उनसे कॉपर बीच के बारे में पूछा। House number twelve turned out to be nothing but a burned out shell. अब मैंने उनसे हाउस नंबर ट्वेल्व के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा ज़्यादा कुछ नहीं है, ये ऑलमोस्ट जल चुका था, क्योंकि अब वो याद करने की कोशिश कर रहा था। The roof gaping, the windows boarded up, कि एक इस तरीके का वो घर बताती हैं कि कुछ साल पहले वहाँ पर ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ था आग वाला और वहाँ कुछ नहीं है अब। I knocked at the house, जैसा उन्होंने घर बताया था तो मैं उसकी तरफ गया। Next door and asked if anyone knew the whereabout of Mrs MacPherson. अब उस बॉय से उसे पता चला कि वो घर जो है नंबर ट्वेल्व का वो जल चुका है, वहाँ पर सिर्फ दीवारें और छतें और कुछ खिड़कियाँ ही बची हुई हैं। तो इसीलिए मैंने घर के नेक्स्ट जो घर था वहाँ पर मैंने नॉक किया और उनसे पूछने की कोशिश की कि क्या कोई मिसेज मैकफर्सन को जानता है, अगर वो जानता है तो कोई बता सकता है कि वो इस वक्त कहाँ होंगी। Oh yes said the old man in his slippers. अब अपनी स्लीपर्स, अपने फुटवियर्स पहनते हुए एक ओल्ड मैन ने कहा हाँ हाँ मुझे याद है। He knew her well. वो उसको अच्छी तरह से, मिसेज मैकफर्सन को वो बहुत अच्छी तरीके से जानते थे। बर्न आउट का मतलब देखो यहाँ पे जो डिस्ट्रॉय हो चुका है फायर की वजह से। बोर्डेड अप का मतलब कवर्ड विद वुडन बोर्ड्स, ये रहा बोर्डेड अप। जो विंडोज थी क्योंकि वो भी जल गई थी, अब उनको बोर्ड्स के साथ, जो वुडन बोर्ड्स होते हैं उनके साथ इसको कवर किया गया था। A lovely old lady, he told me, a bit muddle headed, but at her age she was entitled to be, wasn't she? अब वो कहता ओ बहुत ही अच्छी लेडी थी, उन्होंने बताया। फिर उन्होंने मडल्ड हेड का मतलब हो गया थोड़ा कंफ्यूज होते हुए। फिर उनकी एज को वो रिमाइंड करते हैं कि अपनी एज में वो बहुत ही काफ़ी लवली लेडी रही थी, जहाँ तक मुझे याद है। क्या फिर वो पूछते हैं राइटर से क्या वो अच्छी नहीं थी? A hundred and one years old, देखो वो इतनी साल की है, ये उनकी एज है, hundred and one year old. अब वो मिसेज मैकफर्सन 101 साल की है। She had been in the house when it caught fire. अब वो जो ओल्ड मैन है जो उनके घर से नेक्स्ट में रहते हैं, हेलो खुशबू, हेलो शबाना शेख। अब वो ये वो ओल्ड मैन बता रहे हैं कि वो 101 साल की हैं जो उनके घर से नेक्स्ट घर में रहते हैं। शी हैड बीन, वो बताते हैं कि जब आग लगी घर में तो वो घर पर ही थी। No one really knew how the fire had started, और कोई भी ये नहीं बता सकता, कोई नहीं जानता कि आग कैसे लगी, कैसे स्टार्ट हुई। But it could well have been candles, लेकिन जहाँ तक अनुमान लगाया जा सकता है वो शायद कैंडल्स की वजह से ही ऐसा हुआ था, कैंडल्स की वजह से आग लगी थी। She used candles rather than electricity, क्योंकि वो कैंडल्स का यूज करती थी इलेक्ट्रिसिटी की बजाय, because she always thought electricity was too expensive. Expensive का मतलब हो गया महँगी, कीमती, प्रेसियस। अब वो कह रहे हैं क्योंकि उनको लगता था, वो कैंडल्स किस लिए यूज करती थी, क्योंकि उनको लगता था कि इलेक्ट्रिसिटी जो है वो बहुत महँगी है, एक्सपेंसिव है। The fireman had got her out just in time, और जब आग लगी तो फायरमैन ने जल्दी से उसको टाइम रहते बचा लिया, उसको वहाँ से निकाल लिया। She was in a nursing home now, और अब वो एक नर्सिंग होम में है। He told me. Burlington House, और क्या नर्सिंग होम का नाम उन्होंने, उन ओल्ड मैन ने क्या बताया, Burlington House on the Dorchester Road on the other side of town. शहर के दूसरी तरफ डोरचेस्टर रोड पर एक बर्लिंगटन हाउस नाम का नर्सिंग होम था। आजकल वो मिसेस मैकफर्सन वहाँ रह रही है। अब क्वेश्चन जैसे ये, why did the author to go to Bradford, Bradford क्यों गया था वो मिसेस मैकफर्सन से मिलने।
अच्छा जल्दी से बच्चे बताइए, मिसेज मैकफर्सन की अभी भी मैंने आप लोगों को एज बताई है, वो एज क्या है, एक बार कमेंट करके मुझे बताइए। I found Burlington House nursing home easily enough. अब मैं बर्लिंगटन हाउस नर्सिंग होम में आराम से पहुँच गया, मैंने उसको ढूंढ लिया क्योंकि वो तो बहुत पास में ही था। There were paper chain up in the half hallway and lighted Christmas tree stood in the corner with a lopsided angel on top. अब जब मैं वहाँ गया तो मैंने पूरे रास्ते में देखा वहाँ पर पेपर्स लगे हुए थे, लाइटेड लाइट थी, क्रिसमस ट्रीज थे कॉर्नर में काफ़ी सारे। I said I was a friend come to visit Mrs MacPherson to bring her a Christmas present. अब मैं वहाँ पर पहुँचा, डेस्क पे रिसेप्शन से मैंने कहा कि मैं यहाँ मिसेस मैकफर्सन से मिलने आया हूँ, मैं उनका एक फ्रेंड हूँ और उनके लिए क्रिसमस प्रेजेंट, क्रिसमस गिफ्ट लेकर आया हूँ। प्रेजेंट का मतलब हो गया गिफ्ट। वाह, सभी बच्चों ने बहुत अच्छे से जवाब दिया है। जानवी, मानव, रिया, रोहिला, अमृता, खुशबू, काजल, प्रिया सिंह, सबने बिल्कुल 101। और अब तो आप मुझे आइडिया लगाकर गैस करके बता सकते हो कि वो क्या बेस्ट क्रिसम-, क्रिसमस प्रेजेंट लेकर आए थे मिसेज मैकफर्सन के लिए। बिल्कुल सही, सभी ने 101 ईयर्स, बिल्कुल सही। तो मिसेज मैकफर्सन जो थी 101 ईयर की थी, तो उनके लिए बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट जो हमारे राइटर लेकर आए हैं वो गिफ्ट बताइए आप क्या है। I could see through into the dining room where everyone was wearing a paper hat and singing. अब मैंने जैसे ही देखा कि डाइनिंग रूम में जो कोई भी बैठे हुए थे सभी ने पेपर हैट पहना हुआ था और सब लोग गा रहे थे क्योंकि क्रिसमस ईव थी। The matron had a hat on too. Matron जो होती हैं वो वहाँ की, अ, जो नर्सिंग होम हो गया वहाँ की मेन इंचार्ज होती हैं, मैट्रन उसको बोला जाता है। उन्होंने भी हैट पहना हुआ था and seemed happy enough to see me, और मुझे देखकर वो काफ़ी खुश हुई। She even offered me a mince pie. उन्होंने मुझे मिन्स पाई क्या होती है, केक का, वो भी ऑफर किया। She walked me along the corridor, और वो मेरे साथ कॉरिडोर में चलती रही। Mrs MacPherson is not in with the others. अब वो बताती हैं कि मिसेज मैकफर्सन जो दूसरों से बिल्कुल अलग नहीं, वो भी दूसरों में हैं, हमारे बीच में एक है। She told me she is rather confused today, so we thought it best if she had a good rest. वो थोड़ा आज के दिन काफ़ी कंफ्यूज्ड थी, इसलिए हमने सोचा कि वो थोड़ा सा रेस्ट कर लेगी, इसलिए हमने उनको अलग से रख दिया। ऐसा नहीं कि वो हम में से बिल्कुल अलग है, हम जैसी ही हैं। She has not family you know. क्या आप जानते हैं कि उसकी कोई फैमिली नहीं है? नो वन विजिट्स, कोई उनसे मिलने नहीं आता। ये जो नर्सिंग होम की मैट्रन है ये बता रही है।
हाँ बिल्कुल सही, जिम मैकफर्सन का लेटर जो कि हमारे राइटर पढ़ रहे थे, हाँ वो उनके हस्बैंड थे, बिल्कुल उनके द्वारा लिखा हुआ लेटर लेकर आ रहे हैं। ये उनके लिए बेस्ट क्रिसमस गिफ्ट है। So I am sure she will be only too pleased to see you. अब वो कह रही हैं उनकी कोई फैमिली नहीं है, कोई उनसे मिलने नहीं आता, लेकिन मैं श्योर हूँ कि वो आपको देखकर, प्लीज्ड का मतलब हो गया काफ़ी खुश हो जाना, वो आपको देखकर आपसे मिलकर बहुत खुश होगी। She took me into a conservatory with wicker chairs and potted plants all around and left me. अब वो मुझे एक एरिया में छोड़कर गई, वहाँ पर चेयर्स थी और चेयर कुछ प्लांट्स उसके चारों ओर थे। देखो ये चेयर्स पे बैठी हुई है एक लेडी के पास यहाँ पर, और ये थोड़े से पौधे यहाँ पर दिखाया गया है, वो वहाँ पर मैटरन मुझे छोड़कर चले गए। The old lady was sitting in a wheelchair, her hands folded in her lap. अब वो व्हील चेयर पे लेडी बैठी हुई है, कौन लेडी? मिसेज मैकफर्सन, और उन्होंने ऐसे हाथ रखे हुए हैं अपनी लैप में। लैप होती है गोद, जब हम अपने लेग्स पे अपने हैंड रखते हैं ऐसे करके फोल्ड करके, तो वो हो गए hand. She had silver white hair pinned into a wispy bun. Bun हो गया, गर्ल्स जानती होंगी जूड़ा, जब हम बालों को ऐसे रोल करके बांध लेते हैं ना, जैसे ये रहा देखो, विस्पी का मतलब ऐसे लूज लूज सा। उसने सिल्वर कलर के वाइट पिन लगाई हुई थी, अपने वाइट पिन में अपने बालों का एक बन बनाया हुआ था। बन हो गया जूड़ा जो बनाते हैं, जो इकट्ठा करके बालों को रोल करके ऐसे यहाँ बांध लेते हैं। She was gazing out at the garden. Gazing out का मतलब हो गया देखना, वो गार्डन की तरफ देख रही थी। Hello I said. She turned and looked up at me vacantly. अब मैंने उनको हेलो कहा तो उन्होंने मुझे वैकेंटली का मतलब थोड़ा अजीब से खालीपन के भाव से कि जैसे वो मुझे जानती नहीं हुई, इस तरीके से देखा। Happy Christmas Connie, I went on. I found this, I think it's your. अब वो उनको बिल्कुल उनके हस्बैंड की तरह ही बोल रहे हैं, हैप्पी क्रिसमस कोनी, मैं आ गया और मैंने इसको ढूंढ लिया, मैं ये तुम्हारे लिए लाया हूँ, मुझे लगता है ये तुम्हारा है, it's yours. As I speaking her eyes never left my face. अब जैसे ही मैंने बोलना शुरू किया तो उसकी आईज जो थी उन्होंने एक मिनट के लिए भी, एक सेकंड के लिए भी अपनी नज़रों को मेरे चेहरे से दूर नहीं किया। I open the tin box, और मैंने मिसेज मैकफर्सन के सामने ही, कोनी के सामने ही टिन बॉक्स को खोला and gave it to her, और मैंने ये उनको दे दिया। That was the moment her eyes lit up. Lit up का मतलब हो गया एकदम से हैप्पीनेस में, देखो ये रहा become bright with happiness. Lit up का मतलब एक्साइटमेंट में उसकी आंखें चमक गई। बिल्कुल ठीक, लेटर।
वॉइस लो कैसे हो रही है? That was the moment her uh, eyes lit up with recognition and her face became suffused with a sudden glow of happiness. Suffused with का मतलब हो गया spread all over her face happiness. अब चारों ओर उसके फेस पे हैप्पीनेस बहुत ज़्यादा खुशी दिखाई दे रही थी और इसी वजह से उसकी आँखें भी खुशी के मारे चमक उठी। और जब मैंने उसके सामने बॉक्स को खोला और जानी पहचानी सी स्माइल के साथ with an sudden glow of happiness और जिससे उसके चेहरे पे भी ग्लो आ गया खुशी की वजह से। I explain about the desk और मैंने उसके बाद फिर उनको डेस्क के बारे में बताया कि किस तरीके से मैंने इस लेटर को प्राप्त किया, कैसे मैंने इसको ढूंढा। About how I had found it कि मैंने ये लेटर आपके लिए किस तरीके से फाउंड आउट किया। But I don't think she was listening लेकिन मुझे लग रहा था जैसे वो सुन नहीं पा रही है। फॉर अ वाइल थोड़ी टाइम के लिए she said nothing उन्होंने कुछ नहीं कहा। But stroke the letter tenderly with her finger tips उसके बाद उसने धीरे से अपनी फिंगर टिप्स से उस लेटर को छुआ। Suddenly she reached out and took my hand और उसके बाद ऐसा लगा जैसे उसने पहचान लिया और उसने मेरे हाथ को पकड़ा। Her eyes were filled with tears उसकी जो आँखें थी वो आंसुओं से भरी हुई थी। You told me you had come home by Christmas dearest she said देखो अब वो एक सौ एक सौ एक साल की हो चुकी है हंड्रेड वन ईयर्स ओल्ड हो चुकी है तो इतनी बूढ़ी हो चुकी है, उनको समझ में नहीं आ रहा उनके सामने कौन है। तो वो जो राइटर है उन्हीं को देखकर वो कह रही हैं कि मुझे यकीन था, आपने मुझसे वादा किया था कि आप क्रिसमस को ज़रूर आओगे डियरेस्ट जैसा कि आपने कहा था, आप आ गए and here you are the best Christmas present in the world और ये मेरा जो आप लेकर आए हो वर्ल्ड का बेस्ट क्रिसमस है प्रेजेंट है जो आपने मुझे दिया। Come closer Jim dear sit down अब उनको नहीं लग रहा कि जो उनके सामने है, वो कोई और हैं। और हमारे राइटर कौन है? माइकल मोरफर्गो। तो अब वो कह रहे हैं कि उनको बिल्कुल नहीं लग रहा है कि माइकल उनके सामने वो सोच रही हैं कि जिम ही है, क्योंकि ऑलमोस्ट उनकी मेमोरी इतनी एज तक तो थोड़ी थोड़ी लॉस होने लग जाती है। तो उनको भी नहीं लग रहा है कि ये जिम एक पर्सन नहीं है तो वो कहती हैं कि आप आइए मेरे पास और यहाँ पर बैठो जिम डियर। अपने वो सोच रही हैं कि ये जिम ही उनके लिए लेटर लेकर आया है, जैसे कि उन्होंने कहा था।
I sat down besides her and she kissed my cheek. मैं उनके पास बैठ गया और उन्होंने मेरे चिक पर किस किया। I read your letter so often Jim. अब वो बोल रही है मैंने बहुत बार आपके लेटर को पढ़ा है, एवरी डे, हर दिन मैं आपके लेटर्स पढ़ती थी। I wanted to hear your voice in my head. हमेशा आपकी वॉइस जो थी मेरे दिमाग में घूमती रहती। It always made me feel you were with me. और हमेशा वो लेटर पढ़कर, वो आपकी आवाज़ सुनकर मुझे ऐसा फील होता था कि जैसे आप हमेशा मेरे साथ हुए हैं। जी नाउ यू आर, और अब आप हो भी। Now you are back, you can read it to me yourself. अब तुम वापस आ ही गए हो तो ये खुद मेरे लिए आप पढ़कर सुनाए। Would you do that for me Jim dear? क्या तुम ऐसा कर सकते हो जिम डियर? क्या इसको लेटर को मेरे लिए पढ़ सकते हो? देखो क्योंकि हंड्रेड वन ईयर्स ओल्ड है तो आई साइट भी वीक हो चुकी है उनकी, उनको लेटर में जो अक्षर हैं वो दिखाई नहीं देंगे, इसलिए वो राइटर को बोल रही हैं। I just want to hear your voice again. मैं फिर से आपकी आवाज़ सुनना चाहती हूँ। I would love that so much. और मैं आपकी वॉइस को बहुत पसंद करती हूँ। And then perhaps we will have some tea. और शायद उसके बाद लेटर पढ़ने के बाद हम चाय भी लेंगे। I have made you a nice Christmas cake marzipan. जैसे कि वहाँ फ्रेट्स के साथ जो मैच हो रहा था वहाँ पे भी मर्जीपन का जिक्र आया था ना, तो वो कह रही हैं मैंने आपके लिए एक बहुत ही सुंदर केक बनाया है जो आपको बहुत पसंद है, marzipan all around. I know how much you love marzipan. और मैं जानती हूँ आपको मर्जीपन केक कितना ज़्यादा पसंद है। ये था हमारा चैप्टर जो कि कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे क्वेश्चन आंसर। ये एक्सरसाइज इसके होप सो कि ये आ, एक में ही हो जाए, लेकिन लगता नहीं है एक वीडियो में कंप्लीट होंगे क्योंकि चार पार्ट में हमारा चैप्टर था तो क्वेश्चन आंसर भी काफ़ी हैं। तब तो अब चैप्टर कंप्लीट हो गया, एक्सरसाइज करेंगे उसके बाद देखते हैं। तब तक के लिए keep watching, have a great day, God bless you. जल्दी से बाय बोलिए सारे बच्चे, बाय बच्चों।